हेलो फ्रेंड्स एंड स्टूडेंट्स, आज आप लोग को CLASS 10th का PHYSICS मतलब भौतिक विज्ञान का अध्याय दो चैप्टर नंबर टू पढ़ाया जाएगा, जिसमें से कुछ इस वीडियो के पार्ट आप लोग को पढ़ाए जा चुके हैं। आज आप लोग को इस पार्ट का या इस चैप्टर का पार्ट थर्टीन वीडियो पढ़ाया जाएगा। और इस थर्टीन वीडियोज में आप लोग को आज रेखीय आवर्धन के लिए जो फार्मूला होता है उसको अच्छी तरह से क्लियर किया जाएगा। तो देखिए, रेखीय आवर्धन के लिए जो सूत्र होता है इसे इंग्लिश में हम लोग कह सकते हैं फार्मूला फॉर लीनियर मैग्निफिकेशन। और यह सूत्र कहाँ से आता है, तो पहले रेखीय आवर्धन को किससे प्रदर्शित करते हैं, तो स्मॉल एम से। तो इसी स्मॉल एम का हमको सूत्र चाहिए या फार्मूला चाहिए। देखिए, इस फार्मूला के लिए हम लोग करते हैं क्या है, सबसे पहले मतलब रेखीय आवर्धन का फार्मूला या सूत्र प्राप्त करने के लिए सबसे पहले क्या किया जाता है, तो एक अवतल दर्पण हम लोग लेते हैं। एक अवतल दर्पण लेंगे जिसके उभरे हुए भाग पर हम लोग कलई कर देंगे, तब जाकर यह कंप्लीट अवतल दर्पण या कॉन्केव मिरर होगा। और इसके ठीक मिडिल पॉइंट पे एक लाइन खींचा जाएगा जिसे प्रिंसिपल एक्सिस कहते हैं या मुख्य अक्ष बोला जाता है। मुख्य अक्ष हो गया। और उसके बाद इस मिडिल पॉइंट को हम लोग कहते हैं ध्रुव, और यहाँ पर होता है आपका वक्रता केंद्र, और यहाँ होता है आपका मुख्य फोकस। और यहाँ पे एक वस्तु रख देते हैं, इस वस्तु की लंबाई को मान लेते हैं ए बी, और यहाँ से एक किरण इसे समांतर भेज देते हैं तो यह मुख्य फोकस से परावर्तित होता है। और एक किरण वक्रता केंद्र सी से भेज देते हैं तो यह इसी पर परावर्तित हो जाएगा। और दोनों परावर्तित किरणें जहाँ काटती है, परावर्तित में जो टकरा के वापस आई हैं, दर्पण से जो टकरा के वापस आई हैं उसे परावर्तित किरण कहते हैं। तो एक परावर्तित किरण यह है और एक परावर्तित खुद यही होता है। तो दोनों एक दूसरे को यहाँ पर प्रतिच्छेद किए और जहाँ प्रतिच्छेद करते हैं वहीं बनता है प्रतिबिंब। इस वस्तु का प्रतिबिंब बन गया और यह प्रतिबिंब मुख्य अक्ष के नीचे बना है और यह जो वस्तु है यह ऊपर की ओर है, वस्तु ऊपर है प्रतिबिंब नीचे बना है, इसका मतलब कि उल्टा बन गया। तो उल्टा बन गया तो इसका नाम भी उल्टा लिखा जाएगा, बी डैश ए डैश। अब उसके बाद क्या करेंगे, एक रेखा और खींच देते हैं यहाँ से, इसके पी से ए को मिला देते हैं, डॉट लाइन से मिला दीजिए या क्लियर लाइन भी कर सकते हैं आप लोग, मिला दिए। तो यह जब वापस आएगा तो मुख्य इसी, इसी प्रतिच्छेद बिंदु से ही वापस जाएगा।
क्लियर हो गया। और यह सी से पी तक जो मिलाया गया रेखा होता है, तो पहले ही बताया गया है कि आप लोग को कि वक्रता केंद्र से दर्पण के किसी भी बिंदु को मिलाने वाली जो रेखा होती है वह अभिलंब होती है। तो सी से पी तक या यह सी पी क्या है, दर्पण पर अभिलंब है। और मान लेते कि यह आपतित किरण है तो यह कौन सी किरण हो जाएगी, परावर्तित हो जाएगी। तो आपतित किरण और यह जो अभिलंब है इसके बीच में आपतन कोण बनता है, जिसे आई से प्रदर्शित करते हैं, और इसके बीच में, और यह जो परावर्तित किरण है यह और यह जो अभिलंब है इसके बीच में कौन सा कोण बनता है, परावर्तन कोण बनता है, जिसे आर से प्रदर्शित करते हैं। यह आपतन कोण है और यह परावर्तन कोण होता है, और यह सदैव बराबर होता है, इसका यूज आगे किया जाएगा। तो हमको यम का फार्मूला लाने के लिए देखिए क्या करेंगे, तो सबसे पहले त्रिभुज ए बी पी एक लिया जाएगा, त्रिभुज A B P, A B P और त्रिभुज A dash B dash P, यह छोटा वाला, एक ए बी पी यह बड़ा वाला, और त्रिभुज A dash B dash P यह एक छोटा वाला त्रिभुज लिया जाएगा, A dash B dash P. अब इन दोनों को लिया गया है समरूप दिखाने के लिए। जब यह दोनों समरूप त्रिभुज हो जाएंगे तो संगत भुजाओं का अनुपात बराबर हो जाएगा। तो इन दोनों को समरूप दिखाएंगे कैसे, तो समरूप दिखाने के लिए इस त्रिभुज का दो कोण इस त्रिभुज के दो कोण के बराबर दिखा दिया जाए तो यह समरूप हो जाएगा। यदि इस त्रिभुज का दो कोण इस त्रिभुज के दो कोण के बराबर हो जाए तो यह क्या हो जाएगा, समरूप हो जाएगा। तो इस त्रिभुज का दो कोण इस त्रिभुज के दो कोण के बराबर दिखाते हैं। तो पहला यहाँ देखिए यह सीधे आपका लाइन है तो 90 डिग्री है, और यहाँ भी देखिए सीधे है तो यह भी 90 डिग्री है, तो यह 90 अंश और यह भी 90 अंश, इसका मतलब बी और बी डैश के बराबर हो जाएगा। कोण बी बराबर हो जाएगा कोण बी डैश, ठीक, कोण बी बराबर कोण बी डैश हो जाएगा। या इसका पूरा नाम ही लिख लीजिए, इसका पूरा नाम, तो कोण ए बी पी बराबर हो जाएगा इसका नाम तो A dash B dash P, A dash B dash P बराबर हो गया। किस नियम से बराबर है, तो दोनों 90 अंश है, इसके माध्यम से दोनों बराबर हो गया 90 अंश से या समकोण से। और दूसरा देखिए यह वाला कोण और यह वाला कोण बराबर हो गया, एक उसमें जा रहा है और एक इस छोटे वाले त्रिभुज में, ये वाला कोण बड़े वाले में आ गया और ये वाला कोण नीचे वाला छोटे वाले में आ गया, ये दोनों बराबर है। क्यों बराबर है, आई बराबर आर से, मतलब कि आपतन कोण और परावर्तन कोण सदैव बराबर होता है। ये वाला पी इस पी के बराबर दिखाना है, तो कोण ए पी बी बड़े वाले में, कोण ए पी बी बराबर इसका नाम तो हो जाएगा A dash P B dash, A dash P B dash क्यों बराबर है, तो लिखेंगे आई बराबर आर से, मतलब आपतन कोण और परावर्तन कोण पे। जब इस त्रिभुज का दो कोण इस त्रिभुज के दो कोण के बराबर हो गया, मतलब कि इस त्रिभुज का दो कोण इस त्रिभुज के दो कोण के बराबर हो गया, तो इसका मतलब दोनों त्रिभुज क्या हो जाएंगे, समरूप हो जाएंगे। तो इसलिए त्रिभुज ए बी पी समरूप, यह समरूप का सिंबल है, समरूप हो गया त्रिभुज A dash B dash P के। जब समरूप हो गया तो जब दो त्रिभुज समरूप हो जाते हैं तो संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होता है। तो जब संगत भुजाएँ हो सक, संगत भुजाओं में हम इसका ऊपर लिखेंगे तो इसके सभी भुजाओं को नीचे लिखेंगे, और यदि इसको ऊपर लिखेंगे तो इसके सभी भुजाओं को नीचे लिखेंगे। संगत भुजाओं का अनुपात बराबर होगा कब? जब यह समरूप होगा तब। तो समरूप हो गया, इस त्रिभुज का दो कोण इस त्रिभुज के दो कोण के बराबर दिखा देते हैं तो यह समरूप हो जाता है। समरूप हो गया है तो संगत भुजाओं का अनुपात हम इसको ऊपर लिखते हैं। हम चाहेंगे तो इसको ऊपर लिखेंगे तो इस भुजाओं को नीचे लिख सकते हैं, तो इसको ऊपर लिखते हैं। तो इसलिए ए डैश बी डैश मतलब इसका पहला दूसरा लिया गया तो इसका भी पहला दूसरा ए बी हो जाएगा नीचे बराबर दूसरा तीसरा B dash P B dash P, तो यहाँ दूसरा तीसरा लिया तो यहाँ भी लेंगे दूसरा तीसरा बी पी हो जाएगा। तीसरा पहला तीसरा लेंगे ए डैश पी, तो इसमें भी पहला तीसरा लेंगे तो ए पी ले लिया जाएगा और इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी तो इसको हटा देते हैं, इसकी आवश्यकता नहीं इसलिए इसको हटा दिया जाएगा। अब देखिए, अब इसको इक्वेशन फर्स्ट मानकर इसको यहीं पर रोकते हैं। अब मानते हैं, माना वस्तु की लंबाई, वस्तु की लंबाई, तो वस्तु की लंबाई कौन है? यही ए बी वस्तु की लंबाई है। वस्तु की लंबाई ए बी बराबर ओ मान लेते हैं, या ऐसा करते हैं कि हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट मान लेते हैं। ऑब्जेक्ट मतलब कि वस्तु को ही कहा जाता है। हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट किसको कहा जाता है? वस्तु कहा जाता है। वस्तु की लंबाई क्या मान लिए? एच ओ मान लिए। प्रतिबिंब की लंबाई, प्रतिबिंब की लंबाई, तो प्रतिबिंब देखिए कहाँ बना है, तो प्रतिबिंब आपका यहाँ बना है, यहाँ पर इस वस्तु का प्रतिबिंब या परछाई यहाँ पर बना है, इसका नाम क्या है? ए डैश बी डैश। तो इसको मान लेते हैं हाइट ऑफ इमेज, इमेज माने क्या होता है? प्रतिबिंब मान लिए। तथा वस्तु की दूरी, वस्तु की दूरी बराबर मान लेते हैं यू, व प्रतिबिंब की दूरी, व प्रतिबिंब की दूरी मान लेते हैं भी। अब कोई भी दूरी मापना होता है तो हमेशा P से मापा जाता है। तो P से B तक क्या है? यह वस्तु की दूरी है। अब P से B डैश तक, यहाँ तक क्या बना? प्रतिबिंब। तो या P से B डैश तक या प्रतिबिंब की दूरी, दूरी है जिसको V माने हैं। अब P से B तक जो दूरी है वह वस्तु की दूरी है जिसको हम लोग U माने हैं। अब उसके बाद देखिए, समीकरण एक का प्रयोग करेंगे। अब लिखेंगे समीकरण एक से, तो समीकरण एक से तो पहले उतारते हैं एक line, A dash B dash बटा के ए बी बराबर बी डैश पी बटा के बी पी। अब यहाँ मान पुटअप करेंगे तो ए डैश बी डैश, अब मान पुटअप करने के लिए हम लोग को चिन्ह के बारे में जानना होगा। यदि लंबाई ऊपर रहेगा तो प्लस और नीचे रहेगा तो माइनस, यदि आपका इस दाहिने साइड में जाएगा तो प्लस और इस बाएँ साइड में जाएगा तो माइनस। तो देखते हैं, तो ए डैश बी डैश कहाँ है, या नीचे की ओर है ना, ए डैश बी डैश नीचे की ओर है, नीचे क्या होता है माइनस, और ए डैश बी डैश है क्या, तो प्रतिबिंब की लंबाई है, प्रतिबिंब की लंबाई को क्या माने हैं एच आई, और ये नीचे की ओर है इसलिए क्या हो जाएगा माइनस। बोले हैं कि नीचे की ओर माइनस, ऊपर की ओर प्लस, और दाहिनी ओर प्लस और बाईं ओर माइनस, तो यह नीचे की ओर है इसलिए माइनस लिख दिया। और ए डैश बी डैश मतलब प्रतिबिंब की लंबाई को माने हैं एच आई। अब बटा के, अब बटा में देखिए क्या है ए बी, तो ए बी क्या है वस्तु की लंबाई है, और वस्तु की लंबाई को क्या माने हैं एच ओ। और देखिए वस्तु की लंबाई कहाँ है, तो यह ऊपर की ओर है, तो ऊपर की ओर प्लस होता है तो प्लस लगाइए चाहे मत लगाइए, इसका मतलब प्लस माना ही जाता है। क्लियर है, बराबर बी डैश पी, तो बी डैश पी देखिए किस साइड में है, तो बी डैश पी, तो बी डैश पी, तो बी डैश पी आपका इस साइड में है तो माइनस होगा। और बी डैश पी है क्या, तो यह प्रतिबिंब की दूरी है, और प्रतिबिंब की दूरी को क्या माने हैं भी। अब बटा के बी पी, तो बी से लेके पी तक यह क्या है वस्तु की दूरी है, और यह भी इसी साइड में है तो यह भी माइनस में होगा, और यह माइनस से माइनस कट जाएगा। अब उसके बाद कुछ जो रह गया इसको यहाँ क्लियर कर लेते हैं, इस माइनस को इस साइड में भेज देते हैं तो हो जाएगा height of object upon height of, height of image upon height of object equal to minus V by U. Clear है। अब उसके बाद यहाँ पर तो आप लोगों का क्लियर हो गया, लिखेंगे रेखीय आवर्धन की परिभाषा से, रेखीय आवर्धन की परिभाषा से, रेखीय आवर्धन की परिभाषा से, तो रेखीय आवर्धन का परिभाषा क्या होता है, तो देखिएगा, किसी दर्पण में बनने वाले प्रतिबिंब की लंबाई और उस दर्पण के सामने रखे वस्तु की लंबाई के अनुपात को रेखीय आवर्धन कहते हैं, और रेखीय आवर्धन को यम से प्रदर्शित करते हैं। मतलब प्रतिबिंब की लंबाई और वस्तु की लंबाई के अनुपात को क्या कहते हैं, रेखीय आवर्धन कहते हैं, और रेखीय आवर्धन को यम से प्रदर्शित करते हैं। इसलिए तो इस यह किसके बराबर होगा, यम के बराबर होगा, तो इसलिए यम बराबर height of image upon height of object equal to minus V by U. यही आपका रेखीय आवर्धन का फार्मूला है।
ये आपका क्या है, रेखीय आवर्धन का फार्मूला है। क्लियर हो गया होगा। तो रेखीय आवर्धन यम का मान इतना आ रहा है। और रेखीय आवर्धन जो यम होता है वह अवतल दर्पण के लिए धनात्मक ऋणात्मक दोनों हो सकता है। अवतल दर्पण में यम का मान प्लस और माइनस दोनों हो सकता है, लेकिन यदि यही उत्तल दर्पण रहेगा तो उत्तल दर्पण में रेखीय आवर्धन का मान हमेशा धनात्मक होता है। तो आज का यह टॉपिक्स आप लोग को क्लियर हो गया होगा और अगला टॉपिक्स व अगला पार्ट अगले टर्न में पढ़ाया जाएगा। आज के लिए बस इतना ही। और आप लोग से बताया जा रहा है कि आप लोग वीडियोज़ को सुगमतापूर्वक और आसानीपूर्वक प्राप्त करने के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे हमारे वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपके यहाँ सरलतापूर्वक पहुँचता रहे, जिससे आप लोग वीडियोज़ को आसानी से देखते रहें। आज के लिए बस इतना ही। Good bye student and friends.